और इसी बीच चलिए सीधा रुख कर लेते हैं सोत की बड़ी ख़बर का न्यूज अटेन में जहां आपको बता दे कि सुप्रेम कोट की तरफ से फैस्ता सुना दिया गया है और दिल्ली के मुख्य मंतरी अरविंदी केश जिवाल को राहत मिलती हुए नजरारी सुप्रेम को अरविंदी केश जिवाल को फिलाल अंतरिम जमानत दी गई है ये बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहे हैं याचिका दायर की गई थी और साथी एडी की जो गिरफतारी है उसको भी अवैद बताया गया था अरविंदी केश जिवाल की तरफ से इस याचिका मिल और इस प बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहे हैं गिरफतारी की वहता वाले पहलों पर अब जो है बड़ी बैंच है वो अब इस पूरे मामले में आगे की सुनवाई करेंगे लिकिन अभी तक जिस प्रकास से ये सुनवाई हुई है उसमें ये ज़रूर साफ हुआ कि अरविंदी अपकर अपकichen की अवाई है खिए है ईवडिव However, after the trial court had granted, the vacation manager of the trial court had granted him bail, the CBI had also arrested him. Therefore, he has also been arrested by CBI in a separate, although connected case, but that is technically a separate case. Mr. Keltiwal has initiated proceedings against that also, that is pending and coming before high court on 17th. So depending on the outcome of the CBI case, his actual release from jail will depend on that. But insofar as ED is concerned, he is no more required to be in custody as per the Supreme Court order in the ED matter. And insofar as Hindi, Mr. Vivek General. Vivek General. Vivek General. Vivek General. Vivek General. में हमारी आचिकापे ये कोष़षन कंसीडर किया है कि हां नेसिश सीदी ओफ अशुब है अशुद विन कंसीडर आई यो को इस जरूप है या नहीं है और इसी पॉइंट के ओपर सुप्रीम कोट ने नेसिश सीटी ओफ आएने के त्यू reference के ओपर क्या है या नहीं है एस्वाइजर बेंच से अपर दिया है आप इस क्यों की मामला आप लाजर बेंच पेडिकाइच मुट Supreme Court ने कहा है क्योंकि बहुत देर से वह अंसाइड है 21 मार्ट से वह अंदर है इसलिए PMLA वाले मैटर के अंदर उन्हें इंतरिम जमानत दी जाती है और PMLA वाले मैटर के अंदर अब केजरिवाल को बेल मिलेगी एस फार एस सीबिया का मैटर अभी भी लिंबित है उसके अंदर हमारी याचिका राइकोट के अंदर भी पेंडिंग है जो 17 तरीकों आ रही है उस पर डिपेंड करेगा कि वह एक्शल में केजरिवाल साथ बहार आएंगे या नहीं आएंगे एस इस इंटरिम बेल इस कंसरेंड ही इस आउटन बेल तो जिस तरीक से देखा है तो सुप्रेम कोट से फिलाल कर राहत मिलती हुए अरविंद केजरिवाल को नजर आ रही है सुप्रेम कोट से राहत मिल चुकी है और एडी की गिरफतारी को लेकर कि ये चुनौती दी गई थी इस याचिका में और इस याचिका के सुनवाई करते हुए अरविंद केजरिवाल को फिलाल राहत मिल चुकी है लेकिन साथी जो गिरफतारी की बेहता वाला जो पहलू है उसको फिलाल बड़ी बेंच में शिफ्ट किया